हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। क्लिपर्स वर्सेस एटलांटा हॉक्स के बीच मैच होने वाला है। यहाँ पे दोस्तों क्लिपर्स की बात करूँ तो रिसेंटली आपने देखा होगा कि हार्डन अवेलेबल नहीं है, उसी की वजह से थोड़ा सा परफॉर्मेंस में हम दोस्तों कमी लग सकती है क्लिपर्स की। अगर कल अवेलेबल होता है तो काफ़ी अच्छी बात है। अभी दोस्तों फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस बन रहा है जी। सेम हाल दोस्तों एटलांटा का है, क्योंकि एटलांटा में बहुत ज़्यादा इंजरी है, ठीक है। उसका मेन प्लेयर दोस्तों ट्रे यंग नहीं खेलने वाला है, उसका दोस्तों बैकअप सेंटर ओकोग्नो नहीं है, वो तो आपको पता ही होगा, ठीक है। और दोस्तों बहुत एक अच्छा डिफेंडर है ग्रिफिन, वो भी नहीं है, ठीक है। तो सारा इंजरी न्यूज़ है। बाकी दोस्तों बात करूँ स्टार्टिंग लाइनअप की तो मरे आपको देखने को मिल जाएगा, बोगदानोविच है, डी एंड हंटर बेंच से खेलेगा, यहाँ पे जॉनसन आपको देखने को मिल जाएगा, क्लिंट कपेला है, शायद मैथ्यूज आपको स्टार्ट करता हुआ देखने को मिलेगा एटलांटा की तरफ से, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पे बात करूँ क्लिपर्स की, तो क्लिपर्स में अगर जेम्स हार्डन होता है तो ठीक है, ठीक है, वरना दोस्तों सॉरी सॉरी मेरे ख्याल से मैथ्यूज़ की जगह क्रेजी स्टार्ट करता हुआ आपको देखने को मिल सकता है। बाकी टेरेंस मान स्टार्ट करेगा, पॉल जॉर्ज है, कवाई लेनर्ड है, ईविका जुबाज है, ठीक है फ्रेंड्स। एक क्लिपर्स का लास्ट मैच है, न्यू ऑरलियन्स पेलिकन्स ने हरा दिया था। इसमें दोस्तों हार्डन नहीं खेला था, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो हार्डन और पावेल दोनों का अभी क्वेश्चनेबल चल रहा है, ठीक है, क्वेश्चनेबल प्लेयर है दोनों। अब पॉल जॉर्ज ने अच्छा कर रहा है, पॉल जॉर्ज कवाई लेनर्ड से भी अच्छा कर रहा है लास्ट के दो गेम से मैं देख रहा हूँ उसको। यहाँ पे लेनर्ड देख सकते हो, इविका जुबाज है, इविका जुबाज को 33 मिनट मिला था, वही एक काफ़ी है हमारे लिए। इतना समय अगर जुबाज को मिलता है तो एक काफ़ी अच्छा काम करके आपको दे सकता है। हाईलैंड एक काफ़ी अच्छा एग्रेसिव खिलाड़ी है भाई लोग, ले सकते हो, और उसका काफ़ी क्रेडिट कम भी है। अगर हार्डन अवेलेबल होता नहीं है तो आपके लिए काफ़ी मस्ट पिक हो जाएगा आपके लिए, ठीक है। टेरेंस मान से भी काफ़ी बेहतर। नामिन पावेल देख सकते हो, पीजे टक्कर है, अमेरू कोफे है, डेनियल थाइस है, मैसन प्लमली है। उसका तो और एक है क्लिपर्स का परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हो, जिसमें दोस्तों शिकागो बुल्स को वन साइडेड तरीके से हरा दिया था। आज हमारा रैंक आया था बहुत ही, जो बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हो मिनेसोटा वर्सेस यूटा वाले मैच में काफ़ी बढ़िया रैंक निकल के आया था। और विनिंग की बात करूँ तो और आप बास्केटबॉल की विनिंग आपको ऊपर जाएंगे तो आपको ये सारी विनिंग देखने को मिल सकती है, ठीक है, या देख सकते हो। अभी बास्केटबॉल में तो विनिंग कर रही है, बाकी यहाँ पे मैंने गेमिंग का दोस्तों वीडियो डाला है, ठीक है, जिसमें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ गेमिंग खेल के आप काफ़ी अच्छा यहाँ पे मनी अर्न कर सकते हो, ठीक है। वो भी दोस्तों जो खेलने के लिए पैसा होता है वो भी कंपनी देगी आपको खेलने का, ठीक है। इतना बढ़िया मौका आपको दोस्तों कहीं और नहीं मिलेगा। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के नीचे है, यहाँ पे वीडियो मिलेगा, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, और इसमें गिव भी चल रहा है। तो जैसे आप हमारी ये वीडियो देख रहे हो, आप यहाँ पे देखिए मोर दिख रहा होगा आपको, मोर पे आपको क्लिक कर देना है, आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा।
अभी एटलांटा वॉक्स की बात करूँ तो एटलांटा वॉक्स में क्या है भाई लोग, डीजोंटे मरे जो अकेला लड़ रहा है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो जेले जॉनसन अभी इंजरी से वापस आया तो काफ़ी अच्छी बात है। क्लिन कपेला ने डबल डबल लगाया था यार, क्रेक्सी फ्लॉप हुआ था, विंसली मैथ्यूज ठीक खेला था, कोई खास नहीं खेला था। लेकिन दोस्तों ये परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया रहता क्योंकि ये सिर्फ सत्रह मिनट ही खेला था। इसमें अगर मिनट के कंपैरिजन में देखें तो ये वाला परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है। ओवरऑल परफॉर्मेंस देखें कि अगर तीस मिनट या पैंतीस मिनट अगर DREAM11 के कंपैरिजन में देखें तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। उसके बाद हंटर देख सकते हो, हंटर बहुत बढ़िया खेल गया था, सत्ताईस पॉइंट काफ़ी बढ़िया होता है बेंच से आके। बेंच से या तो फिर स्टार्टिंग लाइफ में सत्तावन यानी कि सॉरी सत्ताईस पॉइंट काफ़ी बढ़िया होते हैं। बाकी बेंच आप देख सकते हो, ग्रेसन मैथ्यूज है, ब्रूनो फर्नांडो है, फॉरेस्ट है, डिजोन मरे फिर से बहुत बढ़िया कर गया था, बोगदानोविच देख सकते हो। उसके बाद क्रैक्जी है, यहाँ पे क्लीन कफेला है, और बाकी आप चेक कर सकते हो। DREAM11 टीम की बात कर लेंगे तो अगर हार्डन आउट होता है तो भाई लोग यहाँ पे हालैंड काफ़ी अच्छी पिक हो जाएगा, ठीक है। हम दोस्तों डीजोंटे मरे और बोगदानोविच दोनों को लेंगे क्योंकि दोनों काफ़ी एक अच्छे खिलाड़ी होने वाले हैं। पॉल जॉर्ज और कवाई लेनर्ड दोस्तों ये दोनों भी अगर हार्डन होते नहीं है तो ये भी बहुत ही अच्छी पिक होने वाले हैं। अभी दोस्तों यहाँ पे या तो हम कपेला को ले सकते हैं या ईवी का जुबाज को ले सकते हैं। इसमें दोस्तों अगर सेफ पिक की बात करूँ तो वो कपेला है, अगर थोड़ी सी ये भी सेफ ही पिक है भाई लोग, लेकिन थोड़ी सी रिस्की पिक की बात करूँ तो वो है ईवी का जुबाज, ठीक है। बाकी हमारे पास दोस्तों 23 क्रेडिट बचा है तो हम जॉनसन को भी ले सकते हैं क्योंकि जॉनसन इस साल दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रोडक्टिविटी दिखा रहा है। हमारे पास 9.5 क्रेडिट बचे हैं, या तो हम पावेल को ले सकते हैं हम या तो डिआंद्रे हंटर को ले सकते हैं। आपके पास दोस्तों दोनों ऑप्शन बच जाएंगे, ठीक है। अगर हंटर की बात करूँ तो भाई लोग हंटर भी काफ़ी बढ़िया है, थोड़ा सा सेफ ऑप्शन ये भी रहेगा। लेकिन दोस्तों पावेल कभी-कभी बहुत बढ़िया करके जा रहा है तो पावेल मेरे ख्याल से सेफ पिक रहेगा और थोड़ी सी रिस्की पिक हंटर रहेगा। लेकिन रिस्की पिक मेरे को थोड़ी सी हंटर अच्छी लग रही है। बाकी दोस्तों अगर हार्डन अवेलेबल होता नहीं है तो मेरे ख्याल से पावेल ही काफ़ी बढ़िया रहेगा, ठीक है। अगर हार्डन अवेलेबल होता है तो मेरे ख्याल से हंटर बढ़िया रहेगा, ठीक है। तो वो तो बात की बात है, स्टार्टिंग में आएगा तो हमें दोस्तों क्रैक्सी लेना पड़ेगा हाईलैंड की जगह क्योंकि यहाँ पे स्टार्टिंग लाइफ में चेंजेस होगा। तो वो सब इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो मैंने क्या बोला कि मस्ट है भाई लोग आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, मैंने आपको बोल ही दिया है। अभी स्टार्टिंग अभी स्टार प्लेयर वाइस कैप्टन की बात करूँ तो भाई लोग यहाँ पे डिजोंटे मरे स्टार प्लेयर के लिए मेरे ख्याल से काफ़ी बढ़िया रहेगा। स्मॉल लीग की बात कर रहा हूँ, जीएल की बात नहीं कर रहा। वाइस कैप्टन पोल जॉर्ज, ठीक है। जीएल में दोस्तों आप ले सकते हो स्टार प्लेयर के लिए कवाई लेनर्ड ले सकते हो, जॉनसन ले सकते हो, ये दोनों काफ़ी बढ़िया ऑप्शन होने वाले हैं। बाकी पोल जॉर्ज और तो मरे तो है ही, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपने ख्याल रखिएगा, bye bye, take care, Hare Krishna.